आप जो अब ऑडियो सुन रहे हैं, इस ऑडियो को आप पहचानते हैं क्योंकि आप मुझे भी जानते हैं, मेरा नाम भी जानते हैं और आप मेरी आवाज़ से वाकिफ़ हैं। आप मेरे वीडियोस में मेरी आवाज़ को पहचान लेते हैं, इसलिए आपको कोई परेशानी नहीं हो रही। लेकिन अगर मैं इसी ऑडियो को बदलूं और अब आपको इस तरीके की ऑडियो सुनाऊं तो आप थोड़ा अनकंफर्टेबल फील करेंगे क्योंकि ये नॉर्मल ऑडियो नहीं है। और यही ऑडियो को मैं थोड़ा और अनकंफर्टेबल करूं और इस तरीके की ऑडियो सुनाऊं तो आप बिल्कुल भी वीडियो देखना पसंद नहीं करेंगे। और यही चीज ऑडियो की इंपॉर्टेंस आपको बताती है। मेरी नॉर्मल आवाज आपको पसंद है क्योंकि यही नॉर्मल है। आपको एक अच्छी Soundbar लेनी है क्योंकि यही आपको पसंद है और वही Soundbar किस तरह से चुननी है उसके बारे में यह वीडियो है। मेरा नाम आप जानते हैं Vineet Malhotra, और इसी वीडियो के अंदर आपको मैं सारी वो चीज़ें सिखा दूंगा जिससे आप एक best soundbar खरीदेंगे। और इस वीडियो के अंदर किसी Soundbar का रिव्यू नहीं है। दोस्तों, ये एक soundbar buying guide है। इस वीडियो के अंदर मैं किसी भी Soundbar के बारे में बात नहीं करूंगा, मैं आपको सिर्फ ऑडियो के बारे में समझाने आया हूं। मैं आपको ये बताने आया हूं कि आपको एक सही Soundbar चुननी किस तरह है। आप एक गलत प्रोडक्ट अगर खरीदते हैं तो उसे सुन के आपको जो मज़ा नहीं आता और उसके बाद आप कंप्लेंट करते हैं कि ये प्रोडक्ट ख़राब है, ये, ये प्रोडक्ट सही नहीं है, वो बदलने आया हूं क्योंकि आपको एक सही प्रोडक्ट शायद चुनना नहीं आता। अगर आप एक ऑडियो फाइल हैं और आप जानना चाहते हैं कि ऑडियो में क्या-क्या नुआंसेस होते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अदरवाइज आप इस वीडियो को स्किप करके बिल्कुल एंड में भी जाएंगे तो भी कोई ऑडियो प्रोडक्ट नहीं है। मैं कुछ रेकमेंड नहीं करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। मैं आपको सिर्फ कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिन्हें आपको एक-एक करके बहुत ध्यान से सुनना भी है और समझना भी है। अभी अभी एक सेल आई थी और उस सेल के अंदर टेन थाउजेंड रुपीज कॉस्ट करने वाली कई Soundbar आपको फाइव सिक्स थाउजेंड रुपीज के अंदर मिल रही थी। ट्वेंटी थाउजेंड कॉस्ट करने वाली थर्टीन से फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज के अंदर कॉस्ट कर रही थी और इतने ही ज़्यादा डिस्काउंट थे कि बस मज़ा आ गया। लेकिन आपको डिस्काउंट खरीदना है या Soundbar, आपको ऑडियो सिग्नेचर सबसे पहले चुनना चाहिए। No matter what the price is, आपको ऑडियो सिग्नेचर से प्यार होगा, उस Soundbar के प्राइस टैग से नहीं जिसे आप चार दिन बाद भूल जाएंगे कि आपने उस Soundbar को कितने में खरीदा था। अगर आपको वो Soundbar बहुत पसंद आई तो चाहे वो आपने दो हज़ार रुपये महंगी खरीदी हो, आपको उस Soundbar की ऑडियो से प्यार हो जाएगा, आपको उस ऑडियो सिग्नेचर से लगाव हो जाएगा। इसलिए आप सबसे पहले ऑडियो सिग्नेचर की अपनी पसंद को पहचानें, उसके बाद एक ऑडियो प्रोडक्ट या Soundbar खरीदें। और आपको मैं एक और बात बताता हूँ, अगर आपने अपनी टीवी की ऑडियो को थोड़ा सा एनहेंस करना है क्योंकि उस टीवी के अंदर ऑडियो ध्यान से सुनाई नहीं देती या फिर बहुत लो ऑडियो है, बस यही पर्पस है आपका, आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। फाइव टू एट थाउजेंड रुपीज़ के अंदर बहुत अच्छी अच्छी Soundbars हैं, उन्हीं को लीजिए। ज़्यादा पैसे खर्च करके कोई फायदा नहीं होगा अगर यही पर्पस है तो। अब आपको यह बताने की कोशिश करता हूं कि आप जब पैसे खर्च करते हैं तो आपको उससे मिलता क्या है। आप अप टू 10,000 रुपीज़ की अगर Soundbar खरीदेंगे तो आपको या तो ज़्यादा बेस की Soundbar मिलेगी या फिर थोड़ी सी ज़्यादा क्लैरिटी की और उसमें बेस थोड़ी सी कम हो जाएगी, या फिर आपको 5.1 Soundbar मिलेगी। 100 वाट से 300 वाट तक के आपको आउटपुट मिलेंगे इस रेंज में, एंड that is okay क्योंकि ये बजट सेगमेंट है। आप जब 10,000 रुपीस को क्रॉस करके अप टू 20,000 रुपीस तक के प्राइस सेगमेंट में आएंगे तो उसके अंदर थोड़ा सा आउटपुट भी बढ़ जाएगा और थोड़ी सी क्लैरिटी भी। अब ये क्लैरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आपको इसके अंदर ज़्यादा रिच साउंड सुनाई देगी, आपको ज़्यादा डिटेल्स सुनाई देंगी। लेकिन जैसे ही आप 20,000 के प्राइस सेगमेंट को ब्रीच करते हैं, मान लीजिए 20 नहीं 25,000 को ब्रीच करते हैं, तो उसके बाद आपको जो साउंड बार्स मिलती हैं उसमें आपको ज़्यादा आउटपुट नहीं मिलेगा, आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। आप ज़्यादा पैसे क्लैरिटी के लिए खर्च करेंगे, ना कि ज़्यादा आउटपुट के। आपको उस महंगी Soundbar के अंदर बेस के अंदर डेप्थ मिलेगी, आपको सुनाई देगा कि वो जो बेस है वो कितनी दूर से आ रही है। आपको बेस के अंदर भी वेरिएशन सुनाई देंगे, अलग-अलग तरीके की बेस। आपको हर नुआंस, छोटी-छोटी बीट सुनाई देने लगेगी और ऐसी ऐसी ऑडियो के अंदर ऐसी ऐसी झलकें आप सुन पाएंगे जो आप किसी 10,000 की या 20,000 की Soundbar में नहीं सुन पा रहे थे उसी सॉन्ग में। And that is why you pay extra money for those expensive sound bars. तो आप अगर एक 50,000 की Soundbar से एक्सपेक्ट करेंगे कि बेबी को बेस पसंद है वाली बेस आ जाए, तो वो उसमें नहीं मिलेगी। आपको वो बेबी को बेस पसंद है वाली बेस 10,000 के Soundbar में मिलेगी। इसलिए सोच समझ के पैसे खर्च करें। अब ज़्यादा आउटपुट की अगर बात करी है तो आपको ये भी समझा दूं कि ज़्यादा आउटपुट इंपॉर्टेंट है या पीक रेंज, यानी peak output is more important और peak range. I think peak range is most important aspect जो आप में से 95% लोग नहीं जानते हैं। किसी भी Soundbar या फिर ऑडियो प्रोडक्ट का जो पीक रेंज होती है वो अप्रॉक्सीमेटली 80 टू 90% वॉल्यूम पे होती है। यानी जब आप उसे 80 या 90% वॉल्यूम के बीच में लेके जाएंगे तो सारी फ्रीक्वेंसीज को, यानी ऑडियो में बजती हुई सारी फ्रीक्वेंसीज को जितनी मैक्सिमम पावर मिलनी चाहिए थी वो मिलेगी।
अब ध्यान से समझिए, आपने अगर एक 700 वॉट या 800 वॉट की सैमसंग की एक साउंड बार खरीद ली और उसे लगाया अपने 200 स्क्वायर फीट के रूम में और उससे प्ले किया कोई भी गाना 20% वॉल्यूम पे, तो आपने 20% पावर दी उसी सारी फ्रीक्वेंसीज को, जबकि मिलनी चाहिए थी 100%, लेकिन 100% तो मिलेगी 85% वॉल्यूम पे। जब आप उसे 85% वॉल्यूम पे लेके जाएंगे तो I am sure आपका पड़ोसी आपके घर में होगा और लड़ाई हो रही होगी। इसलिए आपको ऐसी साउंड बार लेनी है जो आपके रूम साइज के हिसाब से कंपैटिबल हो, आपके अकूस्टिक्स के साथ कंपैटिबल हो, और वही आप नहीं करते हैं। आपको चाहिए ज्यादा आउटपुट की साउंड बार, लेकिन आपको लेनी चाहिए एक ऐसी सूटेबल साउंड बार जिसमें आप पीक रेंज को एंजॉय कर सकें, यानी उसको 90% वॉल्यूम पे एंजॉय कर सकें। आपके 200 स्क्वायर फीट के रूम के लिए एक 150 से 200 वाट की sound bar is more than sufficient, पर आपको चाहिए 500 वाट की साउंड। Think wisely. अब आते हैं 2.1 और 5.1 साउंड बार के ऊपर, क्योंकि ये बहुत बड़ी कंफ्यूजन है और आप में से बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या वो अपने 150 स्क्वायर फीट या 200 स्क्वायर फीट के रूम के अंदर एक 5.1 साउंड बार लगा सकते हैं और वो कौन सी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आइडियल सिनेरियो के अंदर आपको 300 स्क्वायर फीट तक के रूम साइज के अंदर एक 5.1 साउंड बार नहीं लगानी चाहिए। आप इसे और ज़्यादा थोड़ा स्क्वीज कर सकते हैं और 250 स्क्वायर फीट्स कर सकते हैं, but in an ideal scenario it has to be 300 square feet और मोर, जिस रूम साइज के अंदर आपको एक 5.1 साउंड बार सूटेबल रहेगी। Now why am I saying this? मैं इसलिए ये कह रहा हूं क्योंकि आप जब सराउंड चैनल्स लगाते हैं, आप जब उससे सेपरेशन की उम्मीद करते हैं, आप जब ये चाहते हैं कि आगे वाले जो फ्रंट ड्राइवर्स हैं वो फ्रंट ड्राइवर से आपको अलग टाइप की ऑडियो आए और जो सराउंड चैनल है उससे अलग टाइप की ऑडियो आए और आपको एक सराउंड का एहसास हो, वो सेपरेशन भी सुनाई दे और वो सराउंड भी एहसास हो और आपको एक अलग टाइप का साउंड स्टेज मिले, तो वो तभी पॉसिबल है जब आप कम से कम 15 फीट वाइड एक दूसरे से सराउंड चैनल्स को रखें। और 15 फीट वाइड के साथ आपको उतनी ही डेप्थ भी चाहिए रूम के अंदर, यानी 15 फीट की डेप्थ या 20 फीट की डेप्थ आपको चाहिए। आपको कम से कम 250 से 300 स्क्वायर फीट का रूम साइज चाहिए, ये कम से कम है। और रूम के अकूस्टिक्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इसी सराउंड और सेपरेशन को डिलीवर करने के लिए। और अगर ये सब नहीं है देन ट्रस्ट मी, आपके रूम के अंदर एक 2.1 साउंड बार मैजिक कर सकती है।
और वो इतना अच्छा मैजिक करेगी कि आपको एक वर्चुअल सराउंड का एहसास कराएगी। Take a Dolby sound bar, take a Dolby Atmos sound bar, उसमें आपको जो सेपरेशन मिलेगी वो एक आपको वर्चुअल सा सराउंड का एहसास कराएगी। उसके बारे में मैं वीडियो में आगे बताऊंगा कि वो कैसे होता है। लेकिन आप अपने पैसे खराब करेंगे अगर आप एक 5.1 Soundbar लेंगे एक छोटे रूम के लिए। आपको मज़ा लेना है, आपको होम थिएटर जैसी फील आनी चाहिए, वो आप एक 2.1 Soundbar से कर सकते हैं। लेकिन एक छोटे रूम में 5.1 Soundbar जब आप सही से नहीं लगा पाएंगे तो आप 5 स्पीकर लगा के बैठे होंगे, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। Please do the best for your room. अगर आपके पास एक 2.1 Soundbar है तो डेफिनेटली आप उसे टीवी के नीचे ही Soundbar को लगाने वाले हैं, लेकिन सब वूफर को प्लीज़ टेबल टॉप पे मत रखिए। आपको सब वूफर को ज़मीन पे रखना है। ज़मीन पे आप उसे किसी भी कॉर्नर पे रख सकते हैं, चाहे लेफ्ट चाहे right, but that does not matter, क्योंकि आपको जो बेस का रिस्पॉन्स है वो ज़मीन से ऊपर आता हुआ मिलेगा। वो आपको वाइब्रेशन समझ में आनी चाहिए, वो आपको फील होनी चाहिए। अगर उसमें अपर बेस भी है, बेस आपको मैं हर वीडियो में बताता हूँ, लेकिन क्योंकि ये बाइंग गाइड है इसमें भी बताता हूँ। बेस तीन तरीके की होती है, बट प्राइमरीली दो तरीके की, एक लोअर बेस और एक अपर बेस। लोअर बेस आपको महसूस होगी नीचे से ऊपर आती हुई, आपको लगेगा कि आपको यहाँ पे बेस महसूस हुई, हार्ट बीट। और जो अपर बेस होती है वो आपको सुनाई देती है। किसी भी अच्छी Soundbar के अंदर अपर और लोअर बेस का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन होता है, जिससे आपको वो सुनाई भी दे और उसका एहसास भी हो। जितनी ज़्यादा महंगी Soundbar होगी उसमें आपको एहसास ज़्यादा होगा और सुनाई बहुत कम देगी, और सुनाई देने के अंदर भी लेयर्स होंगी, ताकि आपको अलग-अलग टाइप की बेस सुनाई देने लगे और फील भी अलग-अलग तरीके से हो। ये महंगी Soundbar की निशानी है। इसलिए आपको सब वूफर को ज़मीन पे रखना है। टेबल टॉप के ऊपर रख के आप वो अपने मुंह पे बेस ले रहे हैं, लेकिन आपको वाइब्रेशन का एहसास नहीं हो पा रहा, आप उस ऑडियो को ढंग से एंजॉय कर ही नहीं पा रहे हैं। एक 5.1 Soundbar लेते समय आपको यही चीज़ Soundbar और सबवूफर के साथ करनी है और सराउंड चैनल्स को अपनी सिटिंग पोजीशन से पीछे ईयर लेवल पे प्लेस करना है, ऊपर, नीचे मत रखिए। अगर आप नीचे रख रहे हैं तो मेक श्योर आपके ईयर लेवल पे वो आ जाए, लेकिन वो ईयर लेवल से नीचे ना आए, क्योंकि आप उन सराउंड फ्रीक्वेंसीज को सुन नहीं पाएंगे। वो महसूस करने वाली नहीं, वो सुनने वाली फ्रीक्वेंसीज होती है और उनकी ऑडियो फ्रंट चैनल के आने वाली ऑडियो से बहुत कम होती है, इसलिए उनको सराउंड फ्रीक्वेंसीज कहा जाता है। वो हाई नोट्स होते हैं।
आप उससे बहुत एंजॉय करेंगे, आपको एक सराउंड का एहसास आएगा। सही प्लेसमेंट सारे चैनल्स की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके अच्छे ओवरऑल ऑडियो एक्सपीरियंस के लिए। क्या होता है ये सराउंड, क्या होता है ये सेपरेशन और ये sound stage, the three S, the famous three S of audio. Surround sound आप सबको पता है। सराउंड वो होती है जो आपको चारों तरफ से घूमती हुई ऑडियो ऐसा लगे, एक वर्चुअल एहसास हो कि चारों तरफ से ऑडियो आ रही है। कोई अच्छी फिक्शन मूवी देखते समय आपको ये एहसास होगा, लेकिन कॉमेडी मूवी देखते हुए ऐसा नहीं होगा। सो, इसलिए आपको उस टाइप का कंटेंट भी प्ले करना है ऐसे सराउंड एनवायरनमेंट को एंजॉय करने के लिए। अगर आप अवतार चला रहे हैं और उसके अंदर आपको सराउंड नहीं आ रही है, then the audio product is wrong. लेकिन अवतार के अंदर आपको जो सराउंड मिलेगी, वो surround, virtual surround from a sound bar, वो आपको एहसास कराएगी कि ऊपर से पत्ते गिर रहे हैं और गोलियां वहां से चल रही हैं। वो एक अच्छी 5.1 soundbar से अचीवेबल है। आपको उसके अंदर सेपरेशन भी मिलेगी। सेपरेशन एक अच्छी 5.1 से आपको मिल सकती है, एक अच्छी 2.1 से भी मिल सकती है फॉर that matter. लेकिन एक अच्छी 5.1 से आपको फ्रंट ड्राइवर से कुछ अलग ऑडियो आएगी और ऐसा लगेगा कि पीछे के ड्राइवर से आपको दूसरी ऑडियो आ रही है, और वही होती है सराउंड फ्रीक्वेंसीज, और वही सेपरेशन आपको किसी अच्छी डॉल्बी या डीटीएस की डिकोडिंग में मिलती है। वो सेपरेशन है। और साउंड स्टेज का मतलब ये कि आप कोई म्यूजिक सुन रहे हैं। जनरली म्यूजिक में साउंड स्टेज इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। आप एक म्यूजिक सुन रहे हैं और उस म्यूजिक के अंदर आपने सराउंड चैनल्स को, अगेन 5.1 के अंदर आप म्यूजिक बहुत अच्छे से एंजॉय नहीं करेंगे, but still I am telling you, आपने सराउंड चैनल्स को थोड़ा और दूर प्लेस कर दिया तो आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी थिएटर में बैठे हैं, ओपन थिएटर में, और आपने अगर सराउंड चैनल्स को थोड़ा सा नज़दीक कर दिया तो आपको ऐसा लगेगा किसी क्लोज्ड थिएटर में आप बैठे हैं और वहां पे लाइव म्यूजिक सुन रहे हैं। ये होता है साउंड स्टेज। आप साउंड स्टेज को किसी अच्छी 5.1 से खुद क्रिएट कर सकते हैं, रिक्रिएट कर सकते हैं। So the sound stage is also very important अगर आप अच्छा म्यूजिक अलग-अलग तरीके से एंजॉय करना चाहते हैं। सर डॉल्बी की soundbar बताइए 5000 या 10,000 रुपीज़ के आसपास की मैं वो लेना चाहता हूँ, लेकिन क्यों लेना चाहता हूँ ये नहीं पता। और अगर किसी को पता भी है तो वो ये कहेगा कि ज़्यादा क्लैरिटी के लिए। एंड the answer is कोई soundbar नहीं है, क्योंकि आपका सवाल ही गलत है। वो इसलिए गलत है क्योंकि डॉल्बी या डीटीएस की डिकोडिंग से आपको क्लैरिटी नहीं मिलती है। आपको डॉल्बी या डीटीएस की डिकोडिंग से चैनल और ऑडियो सेपरेशन मिलती है।
लेकिन वो डॉल्बी और डीटीएस की डिकोडिंग या वो लाइसेंस उस प्रोडक्ट को इसलिए मिलता है क्योंकि उनके जो ड्राइवर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम होते हैं। किसी भी ऑडियो Soundbar के अंदर या किसी भी Soundbar ऑडियो प्रोडक्ट के अंदर जो ड्राइवर्स यूज़ करे जाते हैं वो एफिशिएंसी पे डिसाइड करे जाते हैं। Let's say आपने एक Soundbar के अंदर एक ड्राइवर लगाया जो कि अपनी 50% एफिशिएंसी पे काम करेगा और वो 100 वाट की Soundbar है। That means कि आपको 50 वाट का आउटपुट मिलेगा। अब आपने एक बहुत ही हल्की Soundbar के अंदर जो चीप है वो 500 वाट की Soundbar है, लेकिन उसके अंदर आपने एक ऐसा ड्राइवर लगाया जिसमें आपको 10% एफिशिएंसी मिलेगी, यानी आपको 50 वाट का आउटपुट मिला। Then which sound bar will give you better audio, 100 watt और 500 वाट? आपको जवाब पता है और यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छी क्वालिटी के ड्राइवर्स अगर होते हैं तो वो डॉल्बी या डीटीएस का लाइसेंस मिल पाता है, और डॉल्बी और डीटीएस के लाइसेंस मिलने पे जो चैनल और ऑडियो की सेपरेशन होती है वो ही सेपरेशन एक कमाल करती है। अलग ड्राइवर अलग टाइप की ऑडियो प्ले करेगा और दूसरा ड्राइवर दूसरी टाइप की ऑडियो। मान लीजिए एक Soundbar के अंदर चार ड्राइवर्स हैं, just like a sound bar which I reviewed recently, Zebronics की 9102, उसके अंदर फ्रंट में चार ड्राइवर्स हैं। जो फ्रंट टू ड्राइवर्स हैं they were completely different than the other two drivers. और यही डॉल्बी ने करा। डॉल्बी ने इसकी चैनल को और ऑडियो को सेपरेट करा और अब चारों ड्राइवर्स बिल्कुल अलग-अलग ऑडियो डिलीवर कर रहे हैं विथ प्रॉपर इंटीग्रेशन, ताकि आपको वो ऑडियो एक साथ सुनाई दे और आपको एक वर्चुअल सराउंड का एहसास हो। ये होता है डॉल्बी और डीटीएस की डिकोडिंग के अंदर। लेकिन dolby atmos में क्या होता है? dolby atmos में अनकॉम्प्रेस्ड ऑडियो प्ले होती है और यही चैनल और ऑडियो सेपरेशन होता है। हम जो भी ऑडियो सुनते हैं वो कॉम्प्रेस्ड होती है, लेकिन उसे अनकॉम्प्रेस कर पाना dolby atmos या डीटीएस वर्चुअल एक्स के बस में है। यानी यही डिकोडिंग होती है जिससे अनकॉम्प्रेस होती है ऑडियो और अलग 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 चैनल में अलग अलग टाइप की ऑडियो प्ले हो पाती है। अगर पांच चैनल्स हैं तो पांचों में अलग भी प्ले हो सकती है, या फिर सिर्फ एक में प्ले हो सकती है और चारों ऑफ हो सकते हैं। ये कमाल dolby atmos और डीटीएस वर्चुअल एक्स में हो सकता है। And it can be best experienced in a 5.1 sound bar instead of a 2.1। अगर आपका बजट नहीं है और आप एक 2.1 की dolby atmos Soundbar लेना चाहते हैं, कोई भी किसी भी ब्रांड की, you can do that. उससे आपको एक वर्चुअल एटमॉस का एहसास होगा।
But the proper feel that you want from Dolby Atmos product, वो आपको एक अच्छे 5.1 से ही हो सकती है। जैसे मैंने आपको बताया कि चार ड्राइवर्स पूरी तरह बंद हो सकते हैं और एक ड्राइवर में से आवाज़ आ सकती है। फॉर द प्रॉपर सराउंड, ये डॉल्बी एटमॉस का कमाल है। क्यों बनाया मैंने एक ऐसा वीडियो जिससे कोई भी प्रोडक्ट रेकमेंड ना करते हुए भी मैं आपको ये समझा सकूं कि एक अच्छा ऑडियो प्रोडक्ट या एक साउंड बार किस तरीके से लेनी चाहिए। बिकॉज आई लव यू, मैं आप लोगों से बहुत प्यार करता हूं और मैं चाहता हूं कि आप एक अच्छी साउंड बार खरीदें। मैं चाहता हूं कि आप अच्छे ऑडियो को एक्सपीरियंस करें। मैं चाहता हूं कि आप अपने बजट के अंदर ही एक सही प्रोडक्ट खरीदें। सेल में खरीदना या नहीं खरीदने से मुझे कोई मतलब नहीं है। मुझे मतलब यह है कि आप जब उस ऑडियो प्रोडक्ट को सुने तो आपको जो एहसास हो वो बेस्ट हो। चाहे आप ज़्यादा बेस की ऑडियो सुने, चाहे आप ज़्यादा क्लैरिटी की, चाहे अपने बजट में लें 5000 में या 50,000 में, दैट डज नॉट मैटर. अगर आपको एक सही प्रोडक्ट मिलेगा, यहाँ खुशी होगी। मुझे भी सपोर्ट करिएगा, मैं आप ही के लिए काम करता हूँ और मेरे अफिलिएट लिंक्स आपको V M one sound bar 2024 list में मिलेंगे। उसे डाउनलोड करके जब भी कोई साउंड बार या कोई और प्रोडक्ट लेना हो उसे यूज़ करिएगा। आपसे फिर मिलता हूँ ऐसे ही किसी और नए वीडियो में बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए thank you very very much.